Hello friends, welcome to only civils Guru. तो आज हम डिस्कस करेंगे डेली करेंट अफेयर्स में 7 मार्च 2022 का करंट अफेयर। I hope आपको ये सेशन पसंद आएगा और पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और लास्ट में हम 6 मार्च के करंट अफेयर का रिवीजन भी करेंगे। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की PDF लेनी है तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाकर इस PDF का आपको लिंक मिलेगा, तो दोस्तों आप उसको वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर वन है, कालियाट्टम थय्यम उत्सव किस राज्य में मनाया जाएगा? Option A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Karnataka या ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों option number A is correct, Kerala. ये दोस्तों कालियाट्टम थय्यम केरल में किया जाने वाला 800 साल पुराना एक अनुष्ठान नृत्य है दोस्तों, और यह लोक नृत्य और कला को प्रदर्शित करता है, जिससे प्राचीन जनजातीय संस्कृतियों को प्रदर्शित किया जाता है दोस्तों। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्न में से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने यूरोपा क्लिपर अंतरिक्ष यान विकसित करने शुरू कर दिया है दोस्तों? Option A ISRO, option B ESA, option C NASA या ऑप्शन डी स्पेस एक्स। तो friends option number C is correct, NASA. ये दोस्तों अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने हाल ही में यूरोपा क्लिपर अंतरिक्ष यान को विकसित करने के लिए शुरू कर दिया है दोस्तों। इससे पहले यूरोपा मल्टीपल फ्लाई बाई मिशन के नाम से भी जाना जाना जाता था दोस्तों। किसके नाम से? तो ये जो यूरोपा है वो मल्टीपल फ्लाई बाई मिशन के नाम से भी जाना जाता है। और इस यूरोपा क्लिपर द्वारा गैलीलियो अंतरिक्ष यान द्वारा बृहस्पति के चारों ओर आठ साल के दौरान किए गए अनुवर्ती अध्ययन किया जाएगा दोस्तों। तो फ्रेंड्स अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड के बारे में। निम्न में से कौन सी एयरलाइंस सौर ईंधन का उपयोग करने वाली विश्व की पहली एयरलाइन बनने की योजना बना रही है? Option A Air India, option B Kingfisher, option C Swiss Airlines या ऑप्शन डी इंडिगो एयरलाइंस। तो friends option number C is correct, Swiss Airlines. ये दोस्तों स्विस एयरलाइंस में सौर ईंधन का उपयोग करने वाली ये विश्व की पहली एयरलाइंस बनने की योजना बना रही है। और लुफ्थांसा की स्विस एयरलाइंस ने बाजार में लॉन्च के लिए निर्माता सिनहेलियन के साथ रणनीतिक सहयोग शुरू किया है दोस्तों। तो फ्रेंड्स अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। हाल ही में किसके द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक फरवरी 2022 में यूपीआई प्लेटफॉर्म पर भारत की लेन देन की कीमत घटी है?
ऑप्शन ए वित्त मंत्रालय, option B National Payments Corporation of India, option C भारतीय रिजर्व बैंक या ऑप्शन डी भारत पे। तो friends option number B is correct, National Payments Corporation of India यानी कि एनपीसीआई। तो दोस्तों एनपीसीआई के द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक फरवरी 2022 में यूपीआई प्लेटफॉर्म पर भारत की लेन देन की कीमत घटी है दोस्तों। और यहीं पे बात करें तो फरवरी 2022 में यूपीआई प्लेटफॉर्म पर कैशलेस रिटेल ट्रांजैक्शन 8.27 लाख करोड़ रुपए था दोस्तों, जबकि पिछले महीने की बात करें तो जनवरी में 8.32 लाख करोड़ रुपए था दोस्तों। तो अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। निम्न में से किस पुरस्कार के विजेता एलन लेड जूली जूनियर का हाल ही में चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? Option A Nobel, option B Oscar, option C Grammy या ऑप्शन डी टोनी पुरस्कार। तो दोस्तों option number B is correct, Oscar. ये दोस्तों ऑस्कर पुरस्कार के विजेता एलन लेड जूनियर का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है दोस्तों। और दोस्तों उन्हें प्यार से लाड़ी के नाम से भी जाना जाता था, जबकि वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में उन्हें मेल गिब्सन द्वारा निर्देशित सर्वश्रेष्ठ चित्र ब्रेवहार्ट के लिए अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था दोस्तों। तो फ्रेंड्स अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। मार्च 2022 को विश्व मोटापा दिवस मनाया गया, इसकी शुरुआत किस वर्ष की गई है? Option A 2015, option B 2016, option C 2017 या ऑप्शन डी 2018। तो friends option number A is correct, 2015। ये दोस्तों वर्ष 2015 से विश्व मोटापा दिवस मनाया जाता है। और फ्रेंड्स 2022 की थीम क्या है? तो इस वर्ष ये एवरीबॉडी नीड्स टू एक्ट के साथ मनाया गया है दोस्तों, ये इसकी थीम है दोस्तों। और यहीं पे बात करें तो मोटापा दुनिया के सबसे बड़े स्वास्थ्य संकट में से एक है दोस्तों। इससे पूरे विश्व में लगभग 80 करोड़ लोग प्रभावित हैं, जिसमें लाखों लोग अत्यधिक जोखिम में हैं दोस्तों। तो अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। गंगा कायाकल्प के लिए हाल ही में किस मिशन को विशेष जूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए जिज्ञासा मिशन, ऑप्शन बी स्वामित्व मिशन, ऑप्शन सी आत्मनिर्भर भारत मिशन या ऑप्शन डी स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन। तो friends option number D is correct, स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन। ये दोस्तों सातवें भारत उद्योग जल सम्मेलन और फिक्की जल पुरस्कारों के नवे संस्करण के दौरान हाल ही में गंगा कार्यकल्प के लिए स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन को विशेष जूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों। और यहीं पे बात करें तो इस स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन के लिए जी अशोक कुमार को नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है दोस्तों। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट, रेल दुर्घटनाओं से बचने के लिए स्वदेशी टक्कर रोधी प्रणाली कवच को किसने विकसित किया है? ऑप्शन ए भारतीय railway, option B D M R C, option C Indian army या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो friends option number A is correct, Indian railway. ये दोस्तों भारतीय रेलवे यानी कि इंडियन रेलवे ने एक नए सुरक्षा सिस्टम कवच को विकसित किया है और यह एक ऐसा सिस्टम है जिसकी मदद से रेल हादसों से बचा जा सकता है दोस्तों। और यह कवच देश में डेवलप किया गया है तथा यह ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम है, जो कवच सुरक्षा सिस्टम इस तरह से तैयार किया गया है कि अगर एक लोको इंजन के सामने दूसरा लोको इंजन आ जाए तो यह कवच इंजन को 380 मीटर की दूरी से रोक देगा दोस्तों। तो दोस्तों ये जो कवच इन्होंने विकसित किया है ये कहीं ना कहीं इंडियन रेलवे को मदद करेगा। तो फ्रेंड्स ये कवच क्या है? तो दोस्तों ये कवच जो है इसका शाब्दिक अर्थ है कवच। रेलवे द्वारा दुनिया की सबसे सस्ती स्वचालित ट्रेन टक्कर सुरक्षा प्रणाली के रूप में प्रचारित किया जा रहा है दोस्तों। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किस अभिनेत्री को भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? Option A Divya Khosla, option B Sushmita Sen, option C Vidya Balan या ऑप्शन डी लारा दत्ता। तो friends option number C is correct, Vidya Balan. ये दोस्तों राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित अभिनेत्री विद्या बालन को हाल ही में भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने hashtag do the smart thing champion को बढ़ावा देने के उद्देश्य से अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है दोस्तों। और इस इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ पराग राजा हैं और इसकी स्थापना वर्ष 2007 में की गई थी दोस्तों। कब? तो इसकी स्थापना जो हुई थी वो वर्ष 2007 में की गई थी। तो फ्रेंड्स अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन, भारत सरकार ने हाल ही में नवाचार केंद्र की स्थापना के लिए किसके साथ मेजबान देश समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन ए विश्व बैंक, ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ, ऑप्शन डी नीति आयोग। तो दोस्तों option number C is correct, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ। ये दोस्तों भारत सरकार ने हाल ही में नवाचार केंद्र की स्थापना और नई दिल्ली में आईटीयू के एक क्षेत्रीय कार्यालय के लिए अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के साथ मेजबान देश पर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं दोस्तों। और यह समझौता क्षेत्रीय कार्यालय की स्थापना और संचालन के लिए कानूनी और वित्तीय ढांचा प्रदान करता है। तो फ्रेंड्स, अब हम करेंगे रिवीजन एक्सरसाइज और आज हम करेंगे रिवीजन एक्सरसाइज में 6 मार्च के करंट अफेयर का रिवीजन। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, अम्मा और बहनी योजना की पहल किस राज्य सरकार द्वारा की गई? तो दोस्तों ये सिक्किम सरकार के द्वारा की गई है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में विश्व के सबसे बड़े शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण का लगातार सातवां संस्करण शुरू किया है? तो दोस्तों ये आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण का लगातार सातवां संस्करण शुरू किया है। next है, निम्न में से किस ऑटोमोबाइल कंपनी ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक नया ब्रांड विडा का अनावरण किया है? तो दोस्तों ये हीरो मोटोकॉर्प ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक नया ब्रांड विडा का अनावरण किया है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत अमेरिका सैन्य सहयोग समूह की बैठक का उन्नीसवां संस्करण हाल ही में किस शहर में आयोजित किया गया है? तो दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के आगरा शहर में इसका आयोजित, इसको आयोजित किया गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों ने जिनवेरी की एक नई प्रजाति की खोज कहाँ की है? तो दोस्तों ये तमिलनाडु में एक नई प्रजाति की खोज की गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल किया है? तो दोस्तों ये संयुक्त अरब अमीरात को अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल किया है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय सेना के पूर्व प्रमुख जनरल सुनीत फ्रांसिस का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो दोस्तों इनका 88 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड और किसने हरित ऊर्जा लक्ष्यों की दिशा में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो friends solar energy corporation of India limited और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने हरित ऊर्जा लक्ष्यों की दिशा में एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हैरत महोत्सव कहाँ मनाया गया है? तो दोस्तों हैरत महोत्सव जो है वो जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। next और लास्ट है, प्लास्टिक रिसाइकलिंग और अपशिष्ट प्रबंधन पर शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इसका उद्घाटन नई दिल्ली में हुआ है। तो फ्रेंड्स अब है आपके लिए कल के प्रश्न का उत्तर। आपसे क्वेश्चन किया था कि गुप्त वंश की स्थापना कब और किसने की थी? तो फ्रेंड्स गुप्त वंश की स्थापना 320 ईस्वी में लगभग चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी दोस्तों। और आज का प्रश्न है कि मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था दोस्तों? ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था दोस्तों। तो फ्रेंड्स ये थी हमारे आज के इम्पोर्टेंट करेंट अफेयर का सेशन। आई होप आपको पसंद आया होगा, और पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। और फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो की PDF लेनी है तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाकर इस PDF का लिंक मिलेगा आपको, तो आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अपनी next वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.